कैसे हो रमेश? मैं अच्छा हूँ, तुम बताओ कि तुम कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ तो रमेश, पैदावार और बाजार भाव के मामले में ये साल तुम्हारे लिए कैसा रहा? पिछले कुछ सालों की तुलना में ये साल काफी अच्छा रहा पैदावार में लगभग 20 से 25 प्रतिशत बढ़ोतरी हुई साथ ही बाजार में भी बहतर दाम मिले ये तो बहुत अच्छी बात है एक बात बताओ, हम दोनों एक सी फसल उगाते हैं एक से मौसम में काम करते हैं और लगभग बराबर मेहनत करते हैं उपर से एक ही बाजार में पैदावार को बेचने भी जाते हैं उसके बावजूद पैदावार और बाजार के भाव में इतना अंतर क्यों? अरे भाई, परिशानी तेरी पसंद की फसल या मेहनत में नहीं है फिर तुम्हारे हिसाब से परिशानी क्या है? हम हमेशा एक ऐसे समाधान की तलाश में रहते हैं जो हमें पैदावार बढ़ाने में मदद कर सके और इस चक्कर में हम सिंथटिक और रासाइने क्रिशी प्रोडक्स का सहारा ले लेते हैं इन प्रोडक्स से हमें तुरं तो अच्छे परिणाम मिल जाते हैं पर लंबे समय में पैदावार की मात्रा और गुणवत्ता दोनों में कमी आ जाती है जिसके चलते बाजार में भी उमीद से कम भाव मिलते हैं हम ये तो सच है पर हम लोग कर भी क्या सकते हैं मैं जानना चाहता हूँ कि तुमने इससे निपटने के लिए क्या किया? की रेंज है जो एक व्यापक द्रिश्टिकोंड के साथ किसानों को जैविक क्रिशी अपनाने में मदद करता है मेरे दोस्त के अनुभवों को सुनकर मैंने बायोफिट स्टिमरिच का उपयोग किया और जिससे मुझे अत्यंत अच्छे परिणाम मिले ये पौधों के लिए एक जैविक व्रिधी वर्धक है जिसका व्यवस्थित उपयोग सभी विकास चरणों में पौधे को स्वस्थ और उत्पादक बनाता है ये सब सुनके तो अच्छा लग रहा है क्या तुम मुझे बता सकते हूं ये हर व्रिधी चरण में कैसे मदब करता है हाँ बिलकुल साधारणत एक फसल के जीवन चक्र में छे महतोपूर्ण विकास चरण होते हैं और स्टिमरिच इन सभी चरणों में कारे करता है चलो एके करके समझते हैं पहला बीज अंकुरण ये फसल व्रिधी का पहला एवं अत्यंत महतोपूर्ण चरण है और इसके बावजूद ये देखा गया है कि सिर्फ 60 से 70 प्रतिशत बीज ही अंकुरित होते हैं और शुरुवात में ही हमें 30 से 40 प्रतिशत बीजों का नुकसान सहन करना पड़ता है स्टिमरिच का उपियोग बीजों के अंकुरण में व्रिधी करते हुए नुकसान को कम करता है जब मैंने इस का उपियोग अपनी फसल पर किया तो लगभग 90 से 92 प्रतिशत बीज अंकुरित हुए ये एक अत्यंत महत्व पूर्ण अवस्था है क्योंकि इस दौरान वाइट रूट्स का विकास होता है जो पोशक तत्वों के अवशोशन के लिए जिम्यदार होती है इस दौरान स्टिमरिच का उपियोग वाइट रूट्स के उचित विकास को बढ़ावा देता है जो आगे की वृध्धी के लिए आधार तयार करते हैं जितनी मजबूत नीव उतना ही मजबूत पौधा होगा चुकि अब जणों का विकास हो गया है तो वो वनस्पती के विकास में मदद करती है इस चरण में स्टिमरिच का उस्तेमाल मजबूत तने अधिक शाखाओं के विकास को बढ़ावा देता है हम सभी जानते हैं कि पौधे में जितनी अधिक फूलों की संख्या होगी उतनी ही अधिक फसल होने की संभावना जबकि ऑक्सिन की कमी होने के कारण हम सभी फूल गिरने जैसी समस्या का सामना करते हैं इस समस्या के समाधान के लिए स्टिम रिच पौधों को प्राकृतिक रूप से उत्पन आक्सिन प्रदान करते हैं, परिणाम स्वरूप फूलों का गिरना कम हो जाता है पांचवा फल एवं पुष्प गुच्छ गठना स्टिम रिच पुष्प गुच्छ की आकार को बनने एवं फलों के विवस्थित विकास को बढ़ावा देता है छठा, अनाज भरने एवं फलों का बनना ये फसल के जीवन चक्र का अंतिम चरण है और स्टिम रिच कार्बो हाइडरेट को तने से उपर तक पहुचाने में मदद करता है परिणाम स्वरूप पैदावार रंग एवं आकार में अच्छी होती है साथ ही ताजी भी दिखती है इस प्रकार से स्टिम रिच के इस्तिमाल से उपज में लगबग 20 से 25 प्रतिशत वृद्धी होती है साथ ही बीजों में लगने वाली लागत एवं इंटर कल्चर कॉस्ट में भी कमी आती है एक बात बताओ बाजार में ऐसे वादे करने वाले बहुत से प्रोड़क्स मोजूद है तो तुम्हें एक नया प्रोड़क्ट इस्तिमाल करते समय डर नहीं लगा इसलिए मैंने कमपनी और प्रोड़क्स के बारे में पूरी तरह से जानने का निर्णे लिया और मुझे पता चला कि भारत में 10 लाख से भी अधिक किसान बायो फिट प्रोड़क्ट का इस्तिमाल कर रहे है साथ ही स्टिम रिच सभी आवश्यक संस्थाओं द्वारा प्रमानित है जैसे कि इसका उतपादन DSIR द्वारा प्रमानित लैब्स में होता है साथ ही APEDA द्वारा ये भी प्रमानित है कि इसका कोई रासायनिक अवश्यक नहीं है तुमने सब कुछ बहुत अच्छे से समझाया है एक बात बताओ इसका इस्तमाल किन-किन फसलों के साथ किया जा सकता है सबसे अच्छी बात ये है कि ये सभी प्रकार की फसलों के लिए अनुकूल है जैसे कि फल, सबजियां, अनाज, दालों, आदी ये सब तो मुझे समझ में आ गया पर तुमको बाजार में भाव क्यों बहतर मिलते हैं देखो भाई, जब आपकी पैदावार रंग, आकार में अच्छी है, दिखने में भी ताजी है, उपर से जैविक, तो कोई भी उसके लिए ज्यादा भाव देगा सबबात की एक बात ये है कि हम सब स्वस्थ और पौश्टिक खाना खाना चाहते हैं मैं इस प्रड़क को पक्का उपयोग करूँगा, अच्छा इसका इस्तेमाल कैसा करना है? बहुत आसान है, एक लीटर पानी में एक मिली लीटर स्टिम रिच मिलाकर हर वृद्धी चरण में स्प्रे करना है एक आखरी सवाल, क्या इसका उपयोग करते समय किसी खास बात का ख्याल रखना है? अच्छा हुआ तुमने मुझे याद दिलाया, बहतर परणाम के लिए इन बातों का ध्यान जरूर दें स्टिम रिच के उपयोग से पहले पंप को पूरी तरह से साफ करें उसमें किसी भी प्रकार के सिंथेटिक या रसाइनिक अवशेश नहीं होने चाहिए स्टिम रिच को किसी भी सिंथेटिक प्रोडक्ट के साथ न मिलाएं पूर्ण तह जैविक होने के नाते ये उनके साथ अनुकूल नहीं है बीज अंकुरन के दोरान विशेश ध्यान रखें उदारण के तौर पर अगर बीज का आवरण नरम एवं समवेदन शील है तो उस पर स्टिम रिच मिक्स का स्प्रे करके बीज रोपन से पहले च्छाओं में कुछ देर रहने दें दूसरी तरफ यदि बीजों का आवरण कठोर है तो उन्हें स्टिम रिच मिक्स में भिगो कर रखें फिर छाओं में सुखा कर बीज रोपन करें तुम्हें भी बायो फिट क्रिशी फायदेमंद क्रिशी का साथ लेना चाहिए बायो फिट प्रोडक्ट्स के बारे में अधिक जानने के लिए तुम www.netsurfnetwork.com पर लॉग आन कर सकते हो